अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। तो ये है गोल्ड का चार्ट। कल गोल्ड प्राइसेस ने लोज़ बनाए थे तकरीबन उन्नीस सौ तिरसठ डॉलर के आसपास। अगेन ये लोज़ उससे कम है जो हमारे परसों बने थे उन्नीस सौ तिरपन के आसपास के। उसके बाद एक अच्छी रिकवरी आई और गोल्ड तकरीबन उन्नीस सौ तिरासी डॉलर के आसपास चल रहा है। अभी भी गोल्ड जो है काफ़ी रेजिस्ट कर रहा है नीचे जाने के लिए, इवन दो वॉर का जो अपडेट्स हैं वो ना की बराबर है, फिर भी गोल्ड प्राइसेस काफ़ी रेजिस्ट कर रहे हैं आज दो तीन दिन से नीचे जाने के लिए। वैसे आज जो है यूरोप की मॉनेटरी पॉलिसी है पौने छः बजे, छः बजे एडवांस जीडीपी नंबर्स आएंगे यूएस के, अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स आएगा, core durable goods, durable goods numbers आएंगे। सवा छः बजे ईसीबी प्रेसिडेंट की स्पीच है, प्रेस कॉन्फ्रेंस है, उसमें वो बताएंगे कि आगे इन्फ्लेशन का उनका क्या व्यू है। उसके बाद साढ़े छः बजे एफओएमसी मेंबर की स्पीच है और साढ़े सात बजे पेंडिंग होम सेल्स डेटा है। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेटा है आज के। आज का दिन काफ़ी एक्शन पैक्ड रहने वाला है। शाम को जब जीडीपी नंबर्स आएंगे उससे पहले हम लाइव स्ट्रीम शुरू कर देंगे, तो मेक श्योर आपने चैनल सब्सक्राइब करके रखा है ताकि स्ट्रीमिंग से पहले आपको नोटिफिकेशन आ जाए। ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, फिर आप बाद में लाइक करना भूल जाते हो। उन्नीस सौ तिरासी डॉलर के आसपास गोल्ड प्राइसेस चल रहे हैं। अभी भी गोल्ड डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि उसे 1950 की तरफ जाना है कि उसे 2000 डॉलर की तरफ जाना है। 2000 डॉलर का एक टेक्निकल रेजिस्टेंस तो नहीं है, एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस है जिसको गोल्ड प्राइसेस ने लास्ट टाइम रेजिस्ट किया था। उसके बाद तकरीबन 2000 डॉलर उन्नीस सौ सत्तानवे से उन्नीस सौ बासठ तक चला गया था। उसके बाद वापस से उन्नीस सौ बयासी और वापस से उन्नीस सौ तिरपन चला गया। अब वापस से उन्नीस सौ अट्ठासी जा चुका है। अब ये देखना है कि गोल्ड अब नीचे जाता है जीडीपी नंबर्स के बाद कि ऊपर जाता है। वैसे जीडीपी नंबर्स की जो एक्सपेक्टेशन है मार्केट को वो तो काफ़ी ज़्यादा है। अगर जीडीपी नंबर्स बढ़ के आता है तो गोल्ड प्राइसेस के लिए नेगेटिव हो सकता है, बिकॉज अगर जीडीपी बढ़ के आता है तो फेडरल रिजर्व को और एम्यूनिशन मिल जाएगा इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, और फिर और अग्रेसिवली वो रेट हाइक कर सकते हैं। इनफैक्ट फेड ने बोला है कि ऑलरेडी इकोनॉमी काफ़ी स्ट्रांग है दो रेट हाइक्स के लिए। अगर जीडीपी नंबर्स भी फेवर में आते हैं तो फिर ये फेडरल रिजर्व के हाथ में एक और वेपन लग जाएगा जीडीपी इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए। वैसे इंटरेस्टिंगली फेडरल रिजर्व ने अभी भी अपना जो टारगेट दो परसेंट का वो ही रखा है। अब दो परसेंट आने में कितने साल लगेंगे that is up to market, but yes उन्होंने रिवाइज नहीं किया है दो परसेंट से टारगेट।
तो आज के जीडीपी नंबर्स क्रूशल हो सकते हैं। फिलहाल आज का रेजिस्टेंस और आज का सपोर्ट क्या है, लेट्स फाइंड आउट। आज का जो गो, गो, गोल्ड का सपोर्ट है उन्नीस सौ अड़सठ डॉलर का है, रेजिस्टेंस है आज का उन्नीस सौ सत्तानवे का। ट्रेंड इसका फ़िलहाल पॉजिटिव है, तो रखिएगा ख्याल। सिल्वर पे आते हैं। सिल्वर में एक इंटरेस्टिंग काम हो रहा है। सिल्वर अपना फोर्ट जो है वो होल्ड करके रखी हुई है। कल लोज बनाए थे बाईस पचपन के आसपास। कल परसों वैसे सिल्वर सेलिंग दिया था मैंने अपने सब्सक्राइबर्स को बाईस तिरानवे चौरानवे के आसपास। हमारा टारगेट था बाईस तिरसठ के आसपास, तो हमारा टारगेट हुआ यहाँ पे। उसके बाद लोज बने बाईस तिरपन के बाद, बाईस तिरपन तक, और उसके बाद ज़बरदस्त फायर हुआ मार्केट में। अच्छी बात है कि हमारा बाईस तिरसठ का टारगेट कल ही आ गया था, नहीं तो अभी भी हम पोजीशन होल्ड कर रहे होते। वैसे पेड सिग्नल्स की जानकारी के लिए आप मेरी टीम के साथ व्हाट्सएप कर सकते हो, व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर कल ही टारगेट नहीं आ, आया होता तो हमारी पोजीशन अभी भी होल्ड होती। होल्ड इसलिए होती बिकॉज सिल्वर में अभी भी पॉजिटिव जोन टच करना बाकी है। पॉजिटिव जोन तब टच करेगा जब ये वाला आ, इस कैंडल के ऊपर कैंडल बनेगा। यह है तेईस तीन तेईस चार का कैंडल, तो आप समझ ही गए होंगे आज का रेजिस्टेंस क्या है। आज का रेजिस्टेंस है तेईस डॉलर पाँच सेंट का। सपोर्ट है आज का बाईस पचास का। ट्रेंड इसका फ्लैट टू वीक है और ये flat to weak, okay flat to weak है। आज थोड़ा सा कीबोर्ड मेरा सिस्टम ओके। अब आते हैं crude oil पे। पिचासी डॉलर के आसपास चल रहा है। कल के रेजिस्टेंस के ऑलमोस्ट क्लिक करने वाला है, कल का जो रेजिस्टेंस दिया था, बट आज का रेजिस्टेंस जो है वो चेंज हो चुका है। आज का रेजिस्टेंस है भाई साहब छियासी दस का, सपोर्ट है आज का तिरासी बीस का। ट्रेंड हो चुका है इसका फ्लैट, तो रखिएगा ख्याल। अब आ जाते हैं यूरो की तरफ। यह यूरो पाँच सौ पचासी का सपोर्ट था, कल ही ब्रीच हो चुका है, इसका मतलब मार्केट वीक जोन में जा चुका है। तो आज का सपोर्ट सबसे पहले देख लेते हैं। आज का सपोर्ट है चार सौ नब्बे का। ओके, चार सौ नब्बे का आज का सपोर्ट है, फोर नाइन्टी के नीचे अगर जाता है और सस्टेन करता है तो फोर फिफ्टी की तरफ यूरो जा सकता है। छः सौ का रेजिस्टेंस है, छः सौ के ऊपर जाके अगर सस्टेन होता है तो फिर छः सौ पचास तक यूरो जा सकता है। फिलहाल वीक जोन में है तो रखिएगा ख्याल। ब्रिटिश पाउंड पे आते हैं। ब्रिटिश पाउंड में भी वीक जोन बना हुआ है, वीक जोन इज स्टिल वैलिड। आज का सपोर्ट है बीस बीस का, रेजिस्टेंस है आज का इक्कीस सौ सत्तर का। ट्रेंड इसका वीक बना हुआ है तो रखिएगा ख्याल। क्रिप्टो की तरफ चलते हैं। सबसे पहले बिटकॉइन चौंतीस सात सौ के आसपास चल रही है। आज का जो सपोर्ट है वो चेंज है। आज का सपोर्ट है बत्तीस हज़ार पाँच सौ का, रेजिस्टेंस है आज का पैंतीस हज़ार छः सौ का। ट्रेंड इसका अभी भी पॉजिटिव बना हुआ है तो रखिएगा ख्याल। एथेरियम पे आ जाते हैं, सत्रह सौ सत्तानवे डॉलर के आसपास चल रहा है, पॉजिटिव जोन में ही है ये भी। तो आज का सपोर्ट सत्रह सौ बीस इंटैक्ट है, अट्ठारह सौ पचास आज का रेजिस्टेंस है। ट्रेंड इसका फ्लैट टू वीक बना हुआ है, बट अगर सपोर्ट ब्रीच होती है then only it will be in positive zone. बाकी लाइव डेटा और ब्रेकिंग न्यूज़ का अपडेट टेलीग्राम Twitter पे आपको मिल जाएगा। दोनों का एड्रेस स्क्रीन पे है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। पेड सिग्नल्स की जानकारी के लिए व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है। शाम को मिलेंगे अब लाइव स्ट्रीम में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।